सभी का स्वागत है सभी को जोहार बहुत सारे चात्रों का comment आनल लगता है जैसे मैं बार-बार आपको बताता हूं कि चात्र परिशान हो जाते हैं और होना भी चाहिए जैनमीन भी है क्योंकि बहुत लंबा टाइम हो गया है सुप्रेम कोर्ट में मैं बात करना चाहूंगा य कि जीत उस case से सुनिस्चित हो सकती है यह मैं आपको उस वीडियो में बता दूँगा लेकिन यहां मैं थोड़ा clear कर देता हूँ क्योंकि कुछ updates सुप्रिम कोड से आये हुए है और आप खुद case status में जाके आप देख सकते हैं लेकिन मैं आपका काम असान कर देता हूँ कि यह कि क्या होने वाला है इससे आपको पता चल पाता है कि आपके case की और जा रही है तो सबसे पहले यहां देखिए आपके case तो यहीं पे है बाकी दूसरा आपको स्क्रीन में यहां पे दिख रहा होगा संताउन 59 यहां पे विग्ये पांडे यहां पे विश्नुकांत पांडे क का case इस case को जो है वो महताब महताब खान का case कौन है और क्यों इसका जिकर यहां पे मैं कर रहा हूं तो सबसे पहले बिश्नुकांत पांडे में एक पॉर्लम यहां पे है वो पॉर्लम यह है कि इसका जो है Respondence No.1 जो सरकार को Notice भजने की बात यहां पे होती है उसको यहां पे अभी तक अधुरा रखा गया है उसको नहीं किया गया है और छात्रों को चाहिए जो भी Petitioners है या उससे जुड़े वे जीतने भी चातर है उनको चाहिए कि अपने वकिल पर Pressure बना के उसको जल से जल जो है Notice करवाया जाए वो इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि इस Case को महताव खान से Tag है अब आपको समझने की जोरत यह भी पड़ेगी कि महताव खान के बारे में यहाँ टेक का matter क्यों हो रहा है तो आगे मैं ओभी क्लियर यहाँ पर करने वाला हूँ तो सबसे पहले यहाँ पर आप देखिएगा Documents No.2.505 जो है यह आप खुद जाके देख सकते हैं और इसमें एक यहाँ देखिएगा यह अपडेट यहाँ पर आपको आया है तीस तारिक के डेट पर यह अपडेट यह है कि सरकार के तरफ से सरकार के तरफ से यह वकील को खड़ा किया गया है आपके विपक्ष में लड़ने के लिए मतलब आपके एगेंस लड़ने के लिए मैं बोल सकू तो सरकार के तरब से वकलात नमा जो होता है एक तरब से मैं कहूँ तो वो यहाँ पे दायर कर दिया गया है इस वकिल को लेके कि इस related vacancy को इस वकिल के द्वारा ही दिखा जाएगा और उस वकिल का नाम है मदूश्मीता बोरा ठीक है तो यह step जो है सरकार एक step आगे बढ़ा चुकी है मैं साब तरब बोलू तो respondents 2-3 दोनों जो है बहुत जल्दी respond कर देता है लेकिन सरकार जो है वो आप जान रहे हैं इतना बड़ा state का मालिक है तो इस सब मामलों में होता है जल्दी react नहीं करता है लेकिन यहाँ पर देखिए मैताव खाले case में जो है वो react कर चुगा है और यहाँ पर date आपके सो भी कर रहे है कि तीस तारीक को जो है वो सरकार के दरब से वाकलातनमा दायर करते हुए इस वकील को जो है hire किया गया है आपके case को लड़ने के लिए तो इसलिए मैं बोल रहा था कि इस case को अगर विके पांडे विश्नुकांत पांडे से tag है और विश्नुकांत पांडे में अगर कोई दिकत होती है तो इस case को भी यहाँ पे कुछ back step लेड़े की जुरूत यहाँ पर पढ़ जाएगी इसलिए अगर विश्नुकांत पांडे से कोई दिकत होता है तो वो दिकत ना हो और इस case को कुछ और मजबूती मिल सके इसका प्रियास उन सभी पिटरस्कुनरों करना चाहिए जो विश्नुकांत पांडे से related है मैं यह नहीं कहा रहा हूँ कि आपको जल्द से जल्द करने की जोड़त है लेकिन जितना जल्द हो सके आप अपने वकिल से बात करें उसके बाद क्या जानकारी वहाँ वकिल से मिलता है वो भी सहाजा करने का प्रियास करें क्योंकि वकिल भी घुमाने का प्रियास करते हैं और चात्रों को सचाई बताने से मुकरते हैं, यह सचाई है, उसके बाद मैं यहाँ बात करूँगा, और कुछ स्क्रीन सोट से, यहाँ पर आप देखिएगा, डेटेट के बारे में बताता हूँ, कि महताव खान का डेट जो है, वो 311.23 है, और भी एक-दो केस है, जिसे जित में जो है, वो महताव खान का केस लगा हुआ है, और समभावना यह है, कि 3 तारिकों, 3 नौवाव खान, बाकि अपकमिंग कुछ दिन में ही, अगर जितेंदर सरमा का भी केस लगता है, तो मैं आपको अपडेट दे दूँगा, इस चैनल के माद्यम से, लेकिन अवे फिलाल जो है, वो महताव का केस जो है, रेस्टार में लगा हुआ है, और वहाँ पे एक इस्टेप बढ़कर समभावना यह है, कि चैंबर में जाने की पुरी-पुरी समभावना है, अब थोड़ा मैं यहाँ पे कुछ प्रोसेस की बात आपको कर देता हूँ, कि प्रोसेस आगे आ यह रेस्टार में है, रेस्टार में है, और एक मजबूत पक्च को रख रहा है, मैं अभी साफ तरबर बोलू, तो कि one of the best case है, जारकन पुलिस से related, आप खुद भी देख सकते हैं, case status आप जितने भी cases है, निकाल के देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा, कि one of the best case है, मै जो chamber bench में जाएगा, इसके बाद जो मैंने अभी आपको बताया, कि सरकार के तरफ से वकिल का नाम यहाँ पर add किया गया है, उसमें जो है, फिर counter जो है, वो जवाब जमा करना पड़ता है, जैसे ही chamber में लगेगा, उसके बाद जो है, वो जमा करेगी सरकार, उसके बाद जो और आने वाले टाइम में कुछ भी अगर update आता है, आप से कुछ सयोग की ज़रत पड़ती है, तो वो भी बताया जाएगा, लेकिन अभी फिलहाल यही update था, बाकी आपको इंतिजार करने की ज़रत है, मैं ही कहूंगा, और December तक सम्भावना है, कि मैंन court तक आपके case की है, और आप joining करने वाले है, इसलिए आपको परिशान नहीं होना है, कुछ भी update अगर आता है, तो मैं पूरा उसका post madam करने का परियास करता हूँ, और एक short video है, मैं आपको यही बताऊं कि यह short video है, लेकिन इसका भी एक विस्तरित जानकारी, मैं आपको कुछी दिन में ब काफी important था, मेरे पास समय का अभी थोड़ा कमी है, मेरे कुछ मित्र हैं, जिनको पता होगा कि मैं काफी जो है, वो दिकतों के बाद video shoot कर पा रहा हूँ अभी, तो उनको कुछ पता है, लेकिन बाकी कोई दिकत नहीं है, आपके लिए ही तो इस channel को खड़ा किया गया है, और बेजी जेक आप हो सकते हैं, इसमें कोई दिकत नहीं है, और मैं एक चीज हमिसा बोलता हूँ, कि मैं भी वकील नहीं हूँ, लेकिन जानकारी रखता हूँ, तो आपको बताने का प्रियास भी करता हूँ, लेकिन अगर कुछ कमी रहा जाता है, तो आप भी बताएं, आपका भी स्वागत है, इस तरने पर अगर नहीं है, तो चलोगो सब्सक्राइब अरके बेल आइकोन को दबा लिजेगा, आप सभी का सुकरिया, धन्यवाद,